इन दिनों राम मंदिर हमारे देश का सबसे चर्चित विषय हो गया है। यहाँ होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए देश भर से श्रद्धालुओं को आमंत्रित किया गया है। यहाँ तक कि रामानंद सागर के मशहूर टीवी सीरियल ramayan में ram के किरदार को निभाने वाले Arun govil को भी आमंत्रण मिला है। इसके साथ ही सीता का किरदार निभाने वाली दीपिका चिखलिया और लक्ष्मण के किरदार में सुनील लहरी को भी आमंत्रण मिला है। अयोध्या में इन तीनों सितारों को देख हर कोई भक्ति से विभोर हो चुका है। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान Arun govil ने बताया कि ram हमारे देश के गौरव संस्कृति की पहचान और स्वाभिमान है। भगवान ram के चरित्र में साहस, गंभीरता, विचारशीलता और बड़ों को दिया जाने वाला सम्मान सब कुछ शामिल है। इस दौरान Arun govil ने कुछ ऐसे किस्से भी शेयर किए जो उनके ramayan सीरियल से जुड़े किरदार के बारे में है। उन्होंने यहाँ बताया कि उन्हें ram का किरदार किस तरह से मिला और किस तरह से वह रिजेक्ट भी हो चुके थे। यहाँ Arun govil ने बताया कि भगवान ram के किरदार के लिए वह कभी भी पहली पसंद नहीं थे, उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया था। एक्टर ने बताया, शुरुआत में मैंने रामानंद सागर जी से कह दिया था मैं केवल भगवान ram का ही किरदार करूँगा, पर मुझे रिजेक्ट कर दिया गया और यह भूमिका किसी और को दे दी गई। लेकिन बाद में मुझे इस भूमिका के लिए वापस बुला लिया गया। ram का किरदार ऑफर होने के बाद तो मानो Arun govil की ज़िंदगी ही पूरी तरह से बदल गई। उन्होंने बताया कि जो प्यार और सम्मान इस किरदार से उन्हें मिला है वह शायद ही कभी मिल पाता। पर इसके बाद उन्हें फिल्मों में ऑफर भी कम मिलने लगे, क्योंकि फिल्म मेकर्स उन्हें किसी अलग भूमिका में कल्पना ही नहीं कर सकते थे। Arun govil ने यहाँ बताया कि प्रोफेशनल लाइफ में इसके तो कई फ़ायदे और नुकसान हुए। उस वक्त मैं फिल्मों में अच्छा काम कर रहा था, लेकिन इसके बाद मैं फिल्मों में काम नहीं कर पाया। उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि यह मेरे लिए घाटे का सौदा था, लेकिन अब एहसास होता है कि अगर मैंने 500 फिल्में भी की होती तब भी मुझे वो प्यार और सम्मान नहीं मिल पाता।